हेलो एवरीवन, आपका अपने YouTube channel Bharat entertainment में आपका swagat hai. doston, आज मैं आपको दस रुपये के सिक्के को लेकर आरबीआई ने जारी किया बड़ा अपडेट। दस रुपये के सिक्के हैं आपके पास तो इसके बारे में आपको बताऊंगा, क्योंकि दस रुपये का सिक्का कोई बोलता है नहीं लेंगे, ये करेंगे वो करेंगे, दस रुपये का सिक्का नकली है। तो दस रुपये का सिक्का जो है उसके बारे में आपको इस video में फुल डिटेल में बताया जाएगा कि वो नकली है, असली है, क्या है और कोई नहीं लेता है तो क्या होगा, सब कुछ आपको इस video में फुल डिटेल में बताया जाएगा। भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने हाल ही में दस रुपए के सिक्कों को लेकर एक महत्वपूर्ण अपडेट जारी किया है। यह खबर उन सभी लोगों के लिए महत्वपूर्ण है जिनके पास दस रुपए के सिक्के हैं या जो इन सिक्कों का उपयोग करते हैं। आइए इस अपडेट के बारे में विस्तार से जानें। सिक्कों की पहचान में भ्रम। दस रुपए के सिक्कों के लेकर लोगों के बीच काफ़ी भ्रम है। कुछ लोग मानते हैं कि सिक्के पर मौजूद लाइनों की संख्या से असली और नकली सिक्के की पहचान की जा सकती है। जैसे पहला, दस लाइन वाला सिक्का असली है, दूसरा पंद्रह लाइन वाला सिक्का नकली है, तीसरा रुपए का चिन्ह वाला सिक्का असली है। इन धारणाओं के कारण कई बार लोग सही सिक्कों को भी स्वीकार करने से मना कर देते हैं। आरबीआई का स्पष्टीकरण। इस भ्रम को दूर कर, दूर करने के लिए आरबीआई ने एक महत्वपूर्ण नोट जारी किया है। इसमें कहा गया है, पहली बात कि बाजार में चौदह अलग अलग डिजाइन के दस रुपए के सिक्के मौजूद है। तो दोस्तों ये देखिए, आरबीआई ने खुद कहा है कि बाजार में चौदह अलग अलग डिजाइन के दस रुपए के सिक्के मौजूद हैं। दूसरी बात है, ये सभी सिक्के वैध और मान्य हैं। तो सबसे बड़ी बात यह है दोस्तों कि दस रुपए के जितने भी सिक्के हैं सभी वैध और मान्य हैं, कोई उनमें कोई दिक्कत नहीं है। सभी सिक्के बाजार में आपको मतलब दुकान में हर जगह पे चलेंगे, उसमें कोई नकली का नहीं है। लेकिन तब भी लोग नहीं ले रहे हैं, तो उनको जागरूक करने के लिए हम यूट्यूब के माध्यम से सरकार की जो पहल है उस पर काम कर रहे हैं। ये सभी सिक्के वैध हैं और मान्य हैं। तो आप भी इस वीडियो को देख के आप अब समझ लें कि ये सिक्के आपके पास अगर सिक्के हैं तो सब असली और वैध और मान्य है। तीसरा, लाइनों की संख्या डिजाइन के आधार पर सिक्कों को असली या नकली नहीं माना जा सकता। सिक्कों की विविधता का कारण, भारत सरकार के मिंट में सिक्के बनाए जाते हैं। नोटों की तरह ही सिक्कों के डिजाइन में भी देश के आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक मूल्यों का दर्शाने की कोशिश की जाती है। इसलिए समय समय पर सिक्कों के डिजाइन में बदलाव किए जाते हैं। यही कारण है कि बाजार में अलग अलग डिजाइन के सिक्के मौजूद हैं। टोल फ्री नंबर पाएं जानकारी। आरबीआई ने लोगों को सुविधा के लिए एक टोल फ्री नंबर भी जारी किया है। अगर आपको दस रुपये के सिक्के को लेकर कोई भी संदेह है तो आप इस नंबर पर कॉल करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। टोल फ्री नंबर का उपयोग कैसे करें? पहला, आरबीआई के टोल फ्री नंबर चौदह सौ चालीस वन डबल फोर जीरो पर कॉल करें। दूसरा, आप कॉल कट, आपका कॉल कट हो जाएगा, फिर आपको किसी दूसरे नंबर से कॉल आएगा। इस कॉल में आपको दस रुपये के सिक्के के बारे में पूरी जानकारी दी जाएगी। कानूनी प्रावधान। आरबीआई ने अभी स्पष्ट किया है कि अगर कोई व्यक्ति वैध सिक्कों को स्वीकार करने से मना करता है तो उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जा सकती है। यह प्रावधान इसलिए किया गया ताकि लोग बिना किसी भय या संकोच के सभी वैध सिक्कों का उपयोग कर सके। दस रुपये के सिक्कों को लेकर फैली भ्रांतियों को दूर करने के लिए आरबीआई का यह कदम महत्वपूर्ण, बहुत महत्वपूर्ण है। इससे न केवल आम लोगों को राहत मिलेगी, बल्कि व्यापारियों और बैंकों को भी सिक्कों के लेन देन में आसानी होगी। याद रखें, पहला, सभी चौदह प्रकार के दस रुपये के सिक्के वैध हैं। जो चौदह प्रकार के सिक्के हैं सब असली हैं दोस्तों। दूसरी, लाइनों की संख्या डिजाइन के आधार पर सिक्कों को असली या नकली नहीं कहा जा सकता। तीसरा, अगर कोई शंका हो तो आरबीआई के टोल फ्री नंबर चौदह सौ चालीस पर संपर्क करें। चौथा, वैध सिक्कों को स्वीकार न करना कानूनी अपराध हो सकता है। इस जानकारी के साथ आप बिना किसी संदेह के दस रुपये के सभी वैध वैध सिक्के चला सकते हैं। इस जानकारी के साथ आप बिना किसी संदेह के दस रुपये के सभी वैध सिक्कों का उपयोग कर सकते हैं। यदि कहीं कोई समस्या आती है तो निसंकोच आरबीआई से संपर्क करें। तो दोस्तों, ये मैं नहीं बता रहा हूँ, आरबीआई बता रही है। तो आरबीआई से अगर कुछ भी आपको जानकारी चाहिए तो चौदह सौ चालीस में संपर्क करें। आपको दस रुपये के सिक्के के बारे में सरकार सारी जानकारी दी जाएगी, क्योंकि आप हमारे यूट्यूब पे बने हैं इसलिए आपको जानकारी दी गई। क्योंकि अगर आप के पास भी दस रुपये के सिक्के हैं तो सब असली असली हैं दोस्तों। अगर आपको कुछ भी डाउट होता है तो आप आरबीआई के कस्टमर केयर चौदह सौ चालीस पे संपर्क करें और वहाँ से कंप्लेन कर सकते हैं। वहाँ से आप पूछ सकते हैं, आप पुलिस स्टेशन में भी जाके कंप्लेन कर सकते हैं अगर कोई दुकानदार या कोई आपको दस रुपये के सिक्के से लेने में मना करता है। लेकिन दस रुपये की बात है इसलिए दोस्तों कोई इतना नहीं करेगा, लेकिन आप जानकारी चाहिए तो आपको इस वीडियो के माध्यम से जानकारी दे दी गई कि आपका दस रुपये का सिक्का असली है। और अगर आप आरबीआई के थ्रू जानना चाहते हैं तो चौदह सौ चालीस पे कॉल करके वहाँ से सब जानकारी ले सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आरबीआई के दस रुपये के सिक्के के ऊपर बड़ी खबर। तो ये खबर कैसी लगी दोस्तों हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए आपके अपने यूट्यूब चैनल BHARAT ENTERTAINMENT को सब्सक्राइब करें और घंटी को दबा के रखें। तो दोस्तों इसी के साथ धन्यवाद।